स्मृति शेष। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Ratan Lal बोल रहा हूं। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. कल यानी 19 मई 2021 को देश के एक वयोवृद्ध नेता Jagannath Pahadia साहब का परिनिर्वाण हो गया। उनका जन्म 15 जनवरी 1932 को हुआ था। इस लिहाज से वो इक्यानवे वर्ष के थे। उनका राजनीति में आना एक विचित्र संयोग है और एक दिलचस्प घटना भी है। भरतपुर जिले के भुसावर कस्बे के एक अति Dalit परिवार में उनका जन्म हुआ था। Rajasthan यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीए और एमए की शिक्षा ली थी और लोग कहते हैं कि उन्नीस सौ सत्तावन, मतलब जब दूसरा लोकसभा चुनाव जिस समय हुआ था, में एक नेता पहाड़िया को प्रधानमंत्री जवाहरलाल Nehru से मिलाने ले गए। उस वक्त उनकी उम्र महज 25 वर्ष थी। Nehru इस पढ़े लिखे Dalit नौजवान से इन्होंने पूछा कि देश कैसा चल रहा है। मिस्टर पहाड़िया का जवाब दिलचस्प था। उन्होंने कहा कि बाकी सब कुछ तो ठीक चल रहा है, लेकिन देश में दलितों का रिप्रेजेंटेशन ठीक नहीं है। इस पर Nehru की प्रतिक्रिया कि तुम चुनाव लड़कर रिप्रेजेंटेशन क्यों नहीं करते। इस पर पहाड़िया का जवाब था कि यदि आप टिकट देंगे तो हम चुनाव जरूर लड़ेंगे। बस 1957 लोकसभा चुनाव में सवाई माधोपुर सीट से उनको टिकट दे, दी गई और वो जीत कर संसद में आए। देश की दूसरी संसद में, लोकसभा में, पहाड़िया सबसे कम उम्र के सांसद थे। तब उस समय महज 25 साल के थे। इसके बाद पहाड़िया ने बहुत तेजी से सफलता की सीढ़ी नापी। अब सोचिए 1980 में वो मुख्यमंत्री बने Rajasthan के और पहले मुख्यमंत्री Rajasthan के बने और उसके बाद आज तक कोई दूसरा नहीं बना है। करीब चार दशक पहले Rajasthan जैसे राजे महाराजों सामंतों वाले प्रदेश में किसी का, किसी Dalit का मुख्यमंत्री बनना किसी, किसी बड़ी घटना से कम नहीं था।
कहते हैं कि चुनाव जब हुआ था 1980 का, तब पहाड़िया, मिस्टर Jagannath Pahadia, Rajasthan के कई बड़े दिग्गज नेताओं को पछाड़कर वो मुख्यमंत्री बने थे और <clears throat> इंदिरा Gandhi का उनको समर्थन और संजय Gandhi का समर्थन प्राप्त था, ऐसा आ, कहा जाता है। पहाड़िया 6 जून 1980 से 14 जुलाई इक्यासी तक महज 13 महीने तक Rajasthan के सीएम रहे। इस छोटे से कार्यकाल में वे एकमात्र सीएम रहे जिन्होंने प्रदेश में संपूर्ण शराबबंदी लागू की लागू की। उसके बाद वे उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और 1980 में चार बार सांसद रहे और उन्नीस सौ पचासी, अस्सी, पचासी, नब्बे, दो हज़ार तीन में विधायक रहे। वे इंदिरा Gandhi के कैबिनेट में मंत्री भी रहे, कैबिनेट मंत्री भी रहे, उनके पास वित्त, उद्योग, श्रम, कृषि जैसे विभाग रहे। और उनका मुख्यमंत्री पद से जाना ये भी एक दिलचस्प घटना है। और आज उसको जोड़ के देखिए कि विश्वविद्यालयों में और चाहे फिल्मी जगत में, चाहे टीवी सीरियल पे, चाहे प्रोफेसर यूनिवर्सिटी में, आईआईटीज में पढ़ाने वाले, एक टीचर, टीचर एक अदना सा कलाकार, वो भी संविधान पे कुछ बोलकर चला जाता है, वो डॉक्टर Ambedkar पर कुछ बोलकर चला जाता है, अभद्र टिप्पणियां करता है, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, पिछड़े बच्चों को गालियां देता है, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं होता है। लेकिन पहाड़िया साहब कैसे गए, सीएम से कैसे जाना पड़ा, यह भी जानना दिलचस्प होगा। और इसी को मैं कई बार लीला कहता हूं, जनेऊ लीला। कहते हैं कि Jaipur में 1980 में साहित्यकारों की एक परिषद समारोह हुई थी और उसमें बतौर Chief Minister पहाड़िया साहब बुलाए गए थे। उसमें महादेवी वर्मा, छायावाद की कवित्री, जानी मानी बड़ी कवित्री, वो भी पहुंची थी, शिरकत की थी। पहाड़िया ने, मिस्टर पहाड़िया ने अपने वक्तव्य में कहा कि ये जो महादेवी वर्मा हैं, इनकी जो रचनाएं हैं मेरी समझ में नहीं आती, आम जनता के सर से ऊपर चली जाती है, और साहित्य ऐसा लिखा जाना चाहिए जो लोगों के समझ में आए। बात सही और गंभीर है। जितने दुनिया के बड़े-बड़े विद्वान हुए हैं, जिन्होंने अपने रचनाओं से क्रांति की है, सब लोगों ने सहज भाषा में लिखी है। डॉक्टर Ambedkar ने भी सहज भाषा में लिखी है। तो बात एक ईमानदार दिल से कही गई बात थी। अगर मेरी राइटिंग से मेरा AmbedkarNama अगर नहीं समझ में आ रहा है, कोई साथी कह रहे हैं कि नहीं समझ में आ रहा है, सर के ऊपर से जा रहा है, तो मुझे पुनः चिंतन करना चाहिए कि मेरी शैली ठीक है या नहीं है। लेकिन मैंने क्या कहा कि यहाँ कुछ भी बोलकर Ambedkar पर, संविधान पर सब बोलकर कुछ कार्रवाई नहीं होती। लेकिन ये जो घटना घटी, जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया महादेवी वर्मा के बारे में, कहते हैं कि इसकी शिकायत महादेवी वर्मा ने इंदिरा Gandhi से की और इन्हें पूरे बवंडर में मुख्यमंत्री से त्याग पत्र देना पड़ा। इसके बाद न तो केंद्र में ही और न ही राज्य में वो केंद्र सक्रिय राजनीति में स्थापित, मुख्यधारा की राजनीति में स्थापित हो पाया। बहरहाल 1989 से 90 तक एक साल के लिए बिहार के और राज्यपाल रहे और 2009 से 2014 तक हरियाणा के राज्यपाल रहे। तो अब समझ रहे हैं, अगर Rajasthan में अभी बैरवा की घटना हुई है, आ, कुछ नहीं है उस घटना में, वो लेक्चरर है, सहायक लेक्चरर है, फेसबुक पर लिखा, उसके लिए कलेक्टर ने उसको सस्पेंड कर दिया। सीमा सिंह गालियां देती हैं, उनको कुछ नहीं होता है। कौशल किशोर मिश्रा अभद्र टिप्पणियां लिख रहे हैं, कुछ नहीं होता है। एक शेड्यूल कास्ट का लेक्चरर सिर्फ फेसबुक पोस्ट लिखने से, वो भी मिथिकल बातों में जो फेसबुक बुक पे चल रहा था उसको लिखने में सस्पेंड होता है। और एक सीएम, एक साहित्य की एक विद्वान महादेवी वर्मा के बारे में अपनी जो व्यक्तिगत अनुभव है उसको साझा करने में उनको मुख्यमंत्री पद का पद से छोड़ना पड़ता है। तो बात समझने की है, ये कोई आपको हक हकूक अधिकार सम्मान फोकट का नहीं देगा। इस देश में जनेऊ और पूंजी लीला जारी है। अपने सम्मान के लिए, अपने आत्मसम्मान के लिए अपनी आवाज बुलंद करेगी। पूरे AmbedkarNama परिवार की ओर से पहाड़िया साहब को आदरांजलि, शुक्रिया। Keep watching and sharing AmbedkarNama. अगले एपिसोड में फिर मुलाकात।